सभी दोस्तों को जय हिंद। आईटीबीपी में आप लोग के लिए एक भर्ती आई थी जिसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आप लोग का बहुत पहले ही जारी किया गया था, जिसमें कारपेंटर, इलेक्ट्रीशियन, Plumber, मैसन इन सभी की जो है वैकेंसी आप लोग की आई थी। आज इसका फुल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इस फुल नोटिफिकेशन में आप लोग का बताया गया है कि आप लोग का कारपेंटर, Plumber, इलेक्ट्रीशियन इन सभी की पोस्ट के लिए आप लोग को क्या हाइट लगने वाला है, फिजिकल में आप लोग का क्या क्या होने वाला है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात आप लोग पूछ रहे थे कि इसका रिटन एग्जामिनेशन का सिलेबस क्या है, तो आज के इस वीडियो में आप लोग को हम पूरी डिटेल से बताने वाले हैं कि इन सभी पोस्ट के लिए आप लोग का रिटन एग्जामिनेशन का सिलेबस क्या रहने वाला है। बस आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अभी तक आप लोग हमारे Telegram Channel में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाकर वहां आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर आप लोग का इस भर्ती का फुल नोटिफिकेशन हम प्रोवाइड करा देंगे और वहां पर आप लोग को मालूम है कि नई नई भर्तियों के बारे में हम जानकारी टाइम टू टाइम देते रहते हैं, इसलिए आप लोग हमारे Telegram Channel में ज्वाइन होना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस भर्ती के बारे में आप लोग को पूरी डिटेल से जानकारी देते हैं। सबसे पहले तो आप लोग को बता दें कि इसका जो फॉर्म अप्लाई जो शुरू होने जा रहा है वो आप लोग का बारह अगस्त दो हज़ार चौबीस से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू होने जा रहा है। लास्ट डेट आप लोग का रहने वाला है फॉर्म अप्लाई करने का दस सितंबर दो हज़ार चौबीस। आप लोग को ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है, आईटीबीपी के ऑफिशियल वेबसाइट से आप लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज के बारे में तो आप लोग को मालूम ही है पहले से ही, नहीं मालूम है तो आप लोग फिर से जान लीजिए कि इसमें जो है कारपेंटर, Plumber, मैसन और कांस्टेबल इलेक्ट्रीशियन की वैकेंसी है। कैटेगरी वाइज इसमें वैकेंसी आपका बताया गया है कि कौन से कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज है। ठीक, हो सकता है कि आगे इसका वैकेंसी भी इंक्रीज किया जा सकता है। हम लोग जो इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं इस वीडियो में उसके बारे में आप लोगों को हम बताएंगे। देखिए इसमें जो एज रखा गया है वो अठारह से तेईस साल के बीच आपका एज रखा गया है। ओबीसी को तीन साल की और एससी एसटी को पाँच साल की एज में छूट मिलने वाली है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास आपका इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है। साथ में साथ टेंथ के साथ आप लोग जो है जो आपका रिलेटेड ट्रेड है जैसे कारपेंटर, Plumber, मैसन और इलेक्ट्रीशियन, इन सभी से रिलेटेड आप लोग के पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए एक साल का, तब आप लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, आगे बात करते हैं इसका। यहाँ पर तो बताया गया है कि आपका जो है पाँच साल का जो एज रिलैक्सेशन जो है वो आपको एस सी एस टी को मिलेगा, ओबीसी को जो है तीन साल का मिलने वाला है नॉन क्रीमिलेयर कैंडिडेट के। यहाँ पर जो हाइट के बारे में बताया गया है कि हाइट आपका कितना लगने वाला है। देखिए जो भी आपके नॉर्मल कैंडिडेट होंगे आपके, उन सभी का जो है हाइट यहाँ पर क्या लगने वाला है, जो भी आपके सभी जो आपके नॉर्मल कैंडिडेट होते हैं, यानी यानी कि जो एस सी एस टी हो या फिर आपके नॉर्थ ईस्ट के जो कैंडिडेट होते हैं उनको छोड़कर जो सारे कैंडिडेट है उन सभी का जो हाइट लगने वाला है वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर आप लोग का हाइट लगने वाला है मेल कैंडिडेट के लिए। फीमेल का वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर आप लोग का हाइट लगने वाला है। चेस्ट की बात करें मेल कैंडिडेट का तो अस्सी से पचासी। बाकी यहाँ पर आप लोग एसटी और जो आपके नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट होंगे उनको जो है यहाँ पर हाइट में छूट मिलने वाला है। आप लोग देख सकते हैं जो कि आपके एसटी जो कि शेड्यूल ट्राइब्स होंगे उनको जो है हाइट एक सौ एक सौ बासठ पॉइंट पाँच और आपका नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट को एक सौ पैंसठ हाइट लगने वाला है। फीमेल की बात करते हैं एक सौ पचास और एक सौ पचपन। ठीक, आगे बात करते हैं हाइट, आप लोग जान गए हाइट के बाद आप लोग का होता है फिजिकल के बारे में हम लोग बात करते हैं कि जो आपका फिजिकल है उसमें क्या-क्या होने वाला है। फिजिकल के बारे में आप लोग को पहले ही मालूम है कि जो भी आपके पहले कैंडिडेट फिजिकल दिए होंगे उनको मालूम होगा कि आपका जो है फिजिकल में क्या-क्या होता है। रनिंग इसमें होने वाला है। सबसे पहले रनिंग में आप लोग क्या-क्या होगा, मेल कैंडिडेट का, मेल कैंडिडेट का 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा जिसको आप लोग को साढ़े सात मिनट में आपको कंप्लीट करना है। और आपका 11 फीट लॉन्ग जंप होगा जो कि आपको 3 चांस मिलने वाला है और साढ़े तीन फीट आपका हाई जंप होगा, इसमें भी आपको 3 चांस मिलने वाला है। जो आपका रनिंग होगा वो आपका चिप बेसिस पर आपका रनिंग होता है, आपके पैर में चिप लगाया जाता है और उसी के आधार पर आपके रनिंग होते हैं। आपको साढ़े सात मिनट का टाइम दिया जाता है जिसको आपको कंप्लीट करना होता है। अब हम लोग फीमेल कैंडिडेट की बात करें, फीमेल कैंडिडेट का जो रनिंग होगा वो 800 मीटर का होगा, 4 मिनट 45 सेकंड में आपको कंप्लीट करना है। 9 फीट का आपको लॉन्ग जंप होगा, 3 चांस मिलेगा और 3 फीट का आपका हाई जंप होगा, इसमें भी आपको 3 चांस मिलने वाला है। अब हम लोग बात करते हैं इसके आपका जो सिलेबस है रिटन एग्जामिनेशन का, उसके बारे में बात करें। रिटन एग्जामिनेशन के सिलेबस में आपके जो है 100 मार्क्स के क्वेश्चन पूछेंगे। आप लोग का जो रिटन एग्जामिनेशन होगा वो आपका ऑनलाइन रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर आपका सिलेबस दिया गया है, हंड्रेड मार्क्स के, हंड्रेड मार्क्स के जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो आपके क्वेश्चन होंगे वो आपके क्लास टेंथ के सिलेबस के आधार पर होंगे। आपको जो टाइम मिलने वाला है वो 2 घंटे का टाइम मिलने वाला है। इसमें आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप लोग देख लीजिए। सबसे पहला सब्जेक्ट है वो आपका इंग्लिश है। इंग्लिश से आपके 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 20 मार्क्स के होने वाले हैं। प्रत्येक क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स का होगा। दूसरा सब्जेक्ट है आपका हिंदी, ये भी आपके 20 क्वेश्चन पूछेंगे, पूछे जाएंगे, 20 मार्क्स के होंगे। तीसरा सब्जेक्ट है जनरल अवेयरनेस, ये आपके 20 क्वेश्चन होंगे, 20 मार्क्स के। और चौथा सब्जेक्ट है आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड टेस्ट, ये भी आपके 20 क्वेश्चन होंगे, 20 मार्क्स के, जिसमें आपको इसमें जो है आपके मैथ के क्वेश्चन रहने वाले हैं। ठीक, फिर उसके बाद है आपका रीजनिंग। रीजनिंग के यहाँ लिखा गया है सिंपल रीजनिंग होंगे, नॉर्मल रीजनिंग आपसे पूछा जाएगा। इस, इसका भी 20 क्वेश्चन होगा, 20 मार्क्स के होने वाले हैं। तो टोटल आपका जो है 100 मार्क्स का रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है और इसी के आधार पर जो है आपका मेरिट लिस्ट भी लगाया जाएगा। देखिए ऑब्जेक्टिव की बात करें, जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों, दोनों टाइप के, दोनों लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन होंगे। इसमें आपका निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। ठीक, आगे बात करते हैं रिटन एग्जामिनेशन जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे उनका जो है ट्रेड टेस्ट होने वाला है।
क्या होगा, ट्रेड टेस्ट होने वाला है। और ट्रेड टेस्ट के लिए रिटन एग्जामिनेशन के बीस गुना, दस, सॉरी, दस गुना कैंडिडेट को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। यानी कि रिटन एग्जामिनेशन में जितने भी कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे उसके 10 गुना कैंडिडेट को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, ठीक, जितना वैकेंसी होगा। ठीक, यहाँ पर आपका जो है ट्रेड टेस्ट के बारे में बताया गया है, कारपेंटर का आपका ट्रेड टेस्ट होगा जिसमें क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 मार्क्स का आपका जो है ट्रेड टेस्ट भी होगा, होगा। ट्रेड टेस्ट जो है आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा। मेंशन के लिए भी आपका बताया गया है कि आपका जो है इसमें क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कितने मार्क्स के होंगे। साथ में Plumber का ये बताया गया और इलेक्ट्रीशियन का ये बताया गया है कि इसमें जो है आपके कितने कितने मार्क्स के क्या क्या पूछे जाएंगे। ठीक, जो आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है, ट्रेड टेस्ट है वो आपका क्वालिफाइंग नेचर का, यहाँ पर लिखा गया है कि trade test shall be qualifying in nature, केवल क्वालिफाइंग नेचर का आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है। 50 मार्क्स का आपका जो ट्रेड टेस्ट होगा उसमें आपको 25 मार्क्स आपको लाना पड़ेगा, तभी आप लोग ट्रेड टेस्ट के लिए ट्रेड टेस्ट आप लोग क्वालिफाई होंगे। उसके बाद आपका मेडिकल होगा, मेडिकल के बाद आपका जो है फाइनल मेरिट लगाया जाएगा। फाइनल मेरिट जो लगाया जाएगा वो आपके रिटन एग्जामिनेशन के मार्क्स के आधार पर आपके फाइनल मेरिट लगाए जाएंगे, क्योंकि जो आपका ट्रेड टेस्ट है वो आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा, क्वालिफाइंग नेचर का होगा जिसमें आपको 50 मार्क्स के जो भी आपके ट्रेड, जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई करेंगे उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे 50 मार्क्स के, जिसमें आपको 25 नंबर लाना अनिवार्य है, तभी आप लोग ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई कीजिएगा। आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो आपका मेरिट लिस्ट लगने वाला है वो आपके रिटन एग्जामिनेशन के मार्क्स के आधार पर लग, लगने वाला है। तो रिटन एग्जामिनेशन का सिलेबस आप लोग जानेंगे रिटन एग्जामिनेशन में आपके कौन कौन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने मार्क्स के होंगे और कितना आपको टाइम दिया जाएगा। टेंथ के सिलेबस के बेस मतलब कि लेवल का आपका जो है रिटन एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक, तो टोटल आपको जानकारी इस भर्ती के बारे में हो गई। तो जो भी कैंडिडेट जो है इसके लिए एलिजिबल होंगे, आप लोग टेंथ के साथ आईटीआई किए होंगे कारपेंटर, Plumber, इलेक्ट्रीशियन, मेसन में, तो आप लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 12 अगस्त से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू हो जाएगा, आप लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, आईटीबीपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोग इसके लिए रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन करके आप लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। बाकी इस भर्ती के लिए आप लोग कोई और भी जानकारी चाहिए, कोई और डाउट बच गया हो तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसका फुल नोटिफिकेशन आप लोग हम अपने Telegram Channel में प्रोवाइड कर देंगे, आप लोग हमारे Telegram Channel में ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए आप लोग से मिलता है किस नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।